Hello dear friends, welcome to my YouTube channel NCERT Aim Point. तो फ्रेंड्स, Class 12 के जैसे कि practical चल रहे हैं, ठीक है ना, तो एक फिजिक्स का मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है जो इन बच्चों ने बनाया हुआ है, ट्रांसफॉर्मर। तो ट्रांसफॉर्मर में practical viva question में आपसे कौन-कौन से क्वेश्चन पूछ सकते हैं एग्जामिनर, उनकी मैंने लिस्ट बनाई है, तो आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है और आपको ये क्वेश्चन तैयार करके जाने हैं, ठीक है। तो आइए चलते हैं। पहला क्वेश्चन है कि ट्रांसफॉर्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। ट्रांसफॉर्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो आपको पता है ट्रांसफॉर्मर अन्योन्य प्रेरण पर कार्य करता है, ठीक है ना। अब अन्योन्य जो प्रेरण है इस पर आपको क्या आना चाहिए, इसकी आपको पूरी डेफिनेशन और ये कैसा होता है, कैसे वर्क करता है, ये सब चीजें आपको अन्योन्य प्रेरण पर आना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन मैंने बोला है अन्योन्य प्रेरण क्या है, तो ये आपको पता होना चाहिए। आप कर सकते हो चैप्टर 9 से तैयार अपने नोट्स से, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं कि ट्रांसफार्मर कौन सी विद्युत धारा पर कार्य करता है, तो आपको पता है एसी पर, अल्टरनेटिंग करंट, प्रत्यावर्ती धारा पर। तो आपको प्रत्यावर्ती धारा और डीसी धारा जो डायरेक्ट करंट है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर कि ट्रांसफार्मर का कार्य क्या होता है। तो आपको बहुत जानना जरूरी है, एग्जामिनर आपसे पूछ लेगा ट्रांसफार्मर का कार्य क्या होता है, तो आपको बताना है प्रत्यावर्ती धारा के विभव को कम करता है या अधिक किया जाता है। तो प्रत्यावर्ती धारा की जो, प्रत्यावर्ती धारा के वोल्टेज को कम करता है या अधिक करता है, मतलब सीधा सा मैं बता दूं आपको कि ट्रांसफार्मर एक ऐसी युक्ति है जो अन्योन्य प्रेरण यानी म्यूचुअल इंडक्शन पर आधारित है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, प्रत्यावर्ती धारा के वोल्टेज को कम या ज्यादा किया जाता है या कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अब एग्जामिनर आपसे एक और क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो ट्रांसफार्मर होते हैं ये कितने तरह के होते हैं, तो आपको बताना है उच्चाई ट्रांसफार्मर यानी सेटअप ट्रांसफार्मर और दूसरा बताना है अपचाई ट्रांसफार्मर। दोनों के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि उच्चाई ट्रांसफार्मर क्या होता है और अपचाई ट्रांसफार्मर क्या होता है। मैं आपको बता रहा हूं उच्चाई ट्रांसफार्मर के बारे में। उच्चाई ट्रांसफार्मर द्वारा कम विभव वाली प्रबल प्रत्यावर्ती धारा को ऊंचे विभव वाली दुर्बल प्रत्यावर्ती धारा में बदला जाता है। ये बात आपको याद रखनी है। उच्चाई यानी सेटअप, सेटअप ट्रांसफार्मर कम विभव वाली प्रबल प्रत्यावर्ती धारा को ऊंचे विभव वाली दुर्बल प्रत्यावर्ती धारा में बदला जाता है। अपचाई क्या होता है, देखो उच्चाई से याद रखना, लास्ट में उच्च विभव आएगा। अपचाई का मतलब इसका उल्टा है यानी सेटअप डाउन, ठीक है। इसके द्वारा ऊंचे विभव वाली दुर्बल प्रत्यावर्ती धारा को कम विभव वाली प्रबल धारा में बदला जाता है। तो आपको ध्यान रखना है इन क्वेश्चनों का, ठीक है, अपने नोट्स में से तैयार कर लेना, मैंने आपको बता दिया। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है कि ट्रांसफार्मर की दक्षता क्या है? ट्रांसफार्मर की दक्षता क्या होती है, यानी ईटा क्या होता है? दक्षता आपको पता है, फॉर्मूला क्या होता है? निर्गत शक्ति अपॉन निवेशी शक्ति गुणा सौ। एग्जाम Board exam में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एक आदर्श ट्रांसफार्मर होता है वो हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, लेकिन ट्रांसफार्मर की दक्षता, वैसे तो कोई ट्रांसफार्मर हंड्रेड परसेंट नहीं होता, आदर्श नहीं होता। ट्रांसफार्मर की दक्षता आपको याद रखनी है नाइन्टी परसेंट से नाइन्टी एट परसेंट, लेकिन आपको एग्जामिनर को बताना है कि लगभग मैक्सिमम नाइन्टी परसेंट ट्रांसफार्मर की दक्षता होती है। आगे एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि ट्रांसफार्मर की जो क्रोड होती है वो किसकी बनी होती है? तो आपको बताना है सिलिकॉन स्टील की बनी होती है। क्या बताना है आपको? ट्रांसफार्मर की कोड सिलिकॉन स्टील की बनी होती है। आपको अपना जो आपने फाइल बना रखी होगी उसमें से भी आपको तैयार करके जाना है, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना, जिनसे एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ट्रांसफार्मर की दक्षता का फॉर्मूला क्या होता है? ईटा इक्वल टू निर्गत शक्ति अपॉन निवेशी शक्ति क्रॉस हंड्रेड। आगे चलते हैं। अब ट्रांसफार्मर की जो रेटिंग होती है वो क्या होती है? किलो वोल्ट एम्पियर। तो आपको याद रखना है ट्रांसफार्मर की रेटिंग क्या होती है? किलो वोल्ट एम्पियर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर कैसी मशीन है? ट्रांसफार्मर एक स्थैतिक मशीन है, ठीक है, यह बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात कर लेते हैं कि क्वेश्चन टेन की एसी और डीसी में अंतर बताइए। तो आपको एसी और डीसी में अंतर पता होना चाहिए, इनका ग्राफ के बारे में पता होना चाहिए, इनकी डेफिनेशन, ठीक है ना, ये अच्छे तरीके से आपको पता होना चाहिए। आगे हम क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं कि ट्रांसफार्मर का परिणमन अनुपात क्या है, यानी आर क्या है। तो आपको पता है, इसे Board exam में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि V S upon V P, यानी सेकेंडरी कुंडली है जो, उसका विभव यानी वोल्टेज अपॉन प्राइमरी कुंडली का वोल्टेज, ठीक है ना, इक्वल टू क्या होता है? सेकेंडरी कुंडली का विद्युत वाहक बल और प्राथमिक कुंडली का विद्युत वाहक बल। सेकेंडरी कुंडली में कितने कितने राउंड है, कितने चक्रों की संख्या है और ठीक है ना, तारों की संख्या और प्राथमिक कुंडली में कितने तारों की संख्या है, यही क्या होता है? परिणमन अनुपात होता है। इससे ही Board exam में हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना। I hope आपको टेन टेन इलेवन क्वेश्चन समझ में आएंगे। तो आगे हम क्वेश्चन पर बात कर लेते हैं और जो मजेदार क्वेश्चन है, ठीक है। आगे क्वेश्चन में बोला गया है कि जो कि जो दिष्ट धारा है, दिष्ट धारा परिपथ में ट्रांसफार्मर का उपयोग क्यों नहीं किया जाता? दिष्ट धारा परिपथ में ट्रांसफार्मर का उपयोग क्यों नहीं किया जाता, यानी डीसी में ट्रांसफार्मर का उपयोग क्यों नहीं किया जाता, तो एग्जामिनर आपसे पूछ लेगा। तो आपको बताना है कि जो दिष्ट धारा का मान होता है वो नियत रहने के लिए, भाई दिष्ट धारा का मान हमेशा फिक्स चलता है, ठीक है ना। आप इन्वर्टर में देखते हो, जनरेटर में देखते हो, तो डीसी तो करंट है वो, तो उसमें नियत रहता है हमेशा, ठीक है ना, जिससे झटका लगने पर आदमी की मृत्यु एकदम हो जाती है, ठीक है ना। तो दिष्ट धारा का जो मान होता है वो नियत रहने के लिए ट्रांसफार्मर की जो क्रोड होती है, क्रोड में जो चुंबकीय क्षेत्र का मान होता है वो नियत बना रहता है, ठीक है। और ट्रांसफार्मर की जो ट्रांसफार्मर होता है, ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी कुंडली यानी द्वितीय कुंडली से जो बंधा हुआ चुंबकीय फ्लक्स होता है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता और इस कारण इसमें कोई प्रेरित विद्युत वाहक बल भी उत्पन्न नहीं होता। तो हम कह सकते हैं कि ट्रांसफार्मर दिष्ट धारा के लिए उपयुक्त नहीं है। तो आइए देख लेते हैं, फिर मैं बता देता हूं आपको जो मैंने बताया कि डीसी में यानी दिष्ट धारा के लिए डीसी से ट्रांसफार्मर की कोड में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होता, तो सेकंड कुंडली में ईएमएफ प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न नहीं होता। तो इतना आपको आंसर बता देना है, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं हम कि जो ट्रांसफार्मर की कोड है, है ना, ट्रांसफार्मर की जो कोड है वो ट्रांसफार्मर की जो कोड है वो नर्म लोहे की बनाई जाती है क्यों, ठीक है ना। ये आपको क्वेश्चन तैयार करना है, ट्रांसफार्मर की जो कोड होती है वो नर्म लोहे की बनाई जाती है क्यों। तो very very most important question है, एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि ट्रांसफार्मर की कोड नर्म लोहे की क्यों बनाई जाती है। तो मैं सीधा सा इसका आपको क्वेश्चन आंसर बता देता हूं। इसके केवल और केवल दो कारण है, वैसे तो कारण बहुत है लेकिन जिनसे एग्जामिनर आपसे थोड़ा सा समझ जाए, ठीक है ना, आपकी बातों को, तो दो कारण है। पहला कारण है कि जो नर्म लोहा होता है उसका चुंबकन और विचुंबकन आसानी से हो जाता है। जो आपका नर्म लोहा होता है उसका चुंबकन और विचुंबकन आसानी से हो जाता है। इससे क्या होता है, इससे ऊर्जा हानि पहले की अपेक्षा कम हो जाती है और जो क्रोड बनी बन, बनाई होती है पटलित, उससे भंवर धाराएं खत्म हो जाती है, बहुत कमजोर हो जाती हैं और जिससे हमको ऊर्जा हानि कम होती है। तो इसलिए ट्रांसफार्मर की कोड नर्म लोहे की बनाई जाती है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। अब आपको अपनी बुक से ट्रांसफार्मर में ऊर्जा हानि के कारण लिखने हैं, ठीक है ना। ट्रांसफार्मर में ऊर्जा हानि के क्या-क्या कारण हो सकते हैं वो आपको याद करके जाना है। आगे हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट कि जो ट्रांसफार्मर के उपयोग है वो क्या है। आप जानते हो कि ट्रांसफार्मर के द्वारा इलेक्ट्रिक एनर्जी को यानी विद्युत ऊर्जा को दूर स्थानों तक यानी सुदूर स्थानों तक भेजने में हम उपयोग करते हैं। सेकंड क्या है, घरेलू उपकरण में भी हम इसको यूज करते हैं, टीवी हो गया आपका, रेफ्रिजरेटर हो गया, उनमें भी यूज करते हैं। आपको एक नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करके जाना है कि भंवर धाराएं क्या है। ये सिलेबस में नहीं है लेकिन आपको तैयार करके जाना है क्योंकि इसका यूज इसमें हुआ है।
ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे, ठीक है ना, अच्छे लगे होंगे। तो बच्चों की ये डिमांड थी कि सर आप ट्रांसफार्मर के ऊपर जो practical में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन, वो बनाइए, तो मैंने बच्चों के लिए ये थोड़ी सी मेहनत की है, ठीक है ना। तो प्लीज़ यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए जिन बच्चों ने बनाया हुआ है, और जिन बच्चों ने नहीं भी बनाया हुआ है तो वो भी इस वीडियो को देखना, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है ना। ऐसी वीडियो के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.